हेलो दोस्तों, Cookbypriyanka में आप सभी का स्वागत है। तो क्या बात है, आपके यहाँ भी कोई parwal नहीं खाता है? बहुत दिक्कतें होती हैं, parwal बहुत ही फ़ायदेमंद करता है। तो चलिए आज हम आपको एक नई सी recipe बताने वाले हैं जिससे आपको parwal सभी लोग मांग मांग कर खाएंगे और किलो किलो parwal आपका ख़त्म भी हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। तो देखिए हमने आधा किलो parwal लिया है छोटे में और इसके दोनों साइड हम कट कर लेंगे आगे पीछे का भाग और इसको एक भाग में दो भाग करेंगे, ठीक। ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ एक भाग में दो भाग करेंगे, बीच से कट लगाएंगे। तो चलिए इसको हम फटाफट से कट लगा लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने कट लगा लिया है, आप देख सकते हैं। तो देखिए एक से दो भाग में हमने चीरा लगाया है, आप देख रहे होंगे। ये देखिए दोस्तों, बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना। अगर आपको चार भाग करना है तो आप कर सकते हैं, वैसे आप दो भाग ही करिए तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने सारा का सारा parwal आराम से कट कर लिया है। आप देख लीजिए दोस्तों, ये आधा किलो parwal है, हमने इसको पूरा सा पूरा कट कर लिया। अब चलिए हम मसाला इसका तैयार करते हैं। तो ये देखिए हमने मसाला तैयार कर लिया है। क्या-क्या लगेगा ये देखिए, हमने लहसुन ले लिया है, ये कम से कम आपका पचास ग्राम के लमसम आपका लहसुन है। और ये दो इंच हमने अदरक का टुकड़ा ले लिया हुआ है, इसको भी हमने छील लिया है। और ये ले लिया हमने हरी मिर्च, हरी मिर्च के तीन से चार हरी मिर्च ले लिया है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको पीसेंगे। तो ये लीजिए हमने ग्राइंडिंग जार ले लिया है। ग्राइंडिंग जार में हम ये अदरक, लहसुन और मिर्च को बढ़िया सा डाल देंगे। डालकर इसको बढ़िया सा पेस्ट बनाएंगे। ध्यान रहे आपको इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, सिर्फ दरदरा सा आपको पहले पीसना है, उसके बाद हम इसमें डालेंगे। तो चलिए एक चीज़ इसमें और डालते हैं, वो क्या चीज़ है, वो है जीरा। तो जीरा डालने से पहले आप अगर स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, वैसे आप अगर जीरा डाल देंगे तो बहुत ही बढ़िया स्वाद हो जाएगा। तो अब चलिए इसको हम पेस्ट बना लेते हैं। चलिए ढक्कन बंद कर लेते हैं। बंद करने के बाद लीजिए हमने दरदरा सा ये पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे हम पानी। तो ये देखिए दोस्तों, एक ढक्कन तक हमने पानी डाल दिया है। अब इसको हम खूब बढ़िया सा चला देंगे। तो चलिए एक बार फिर से बना लेते हैं। तो लीजिए हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना बढ़िया सा फाइन पेस्ट बना है, लग रहा है ना बढ़िया सा। अब चलिए आइए गैस पे चलते हैं। तो लीजिए हमने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है। पैन चढ़ाने के बाद अब इसमें डालेंगे हम सरसों का तेल। ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें सरसों का तेल डाल देंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल जो भी यूज करते हैं वो आप डाल सकते हैं। तो देखिए हमने सरसों का तेल डा-, डाल दिया है। अब इसको खूब बढ़िया सा हीट करेंगे। ये देखिए हमने खूब बढ़िया सा अच्छे से हीट कर दिया है। जब धुआं देने लगे तेल तब तक आपको इसको गर्म करना है। अब चलिए इसमें ले लेते हैं हम जीरा, और जीरा डालने के बाद इसको खूब बढ़िया सा चटका लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमने इसको खूब बढ़िया सा चटका लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसी में हम डाल देंगे ये कटे हुए parwal. तो लीजिए हमने कटे हुए parwal डाल दिया है। parwal डालने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इसको खूब बढ़िया से चलाएंगे। उससे पहले हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच हल्दी। तो ये लीजिए हमने इसमें दो चम्मच हल्दी डाल दिया है। हल्दी डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक।
तो लीजिए हमने इसमें स्वादानुसार नमक आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। अब हम इसको खूब बढ़िया सा पैन से चला देंगे। तो ये लीजिए हमने इसको खूब बढ़िया से चला दिया है और चलाने के बाद ये देखिए हमारा बिल्कुल से तैयार हो गया। अब हम इसको चलाते हुए पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें पानी का हमने बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है और इसको हम भी इसी तरह तेल में ही पकाएंगे। तो लीजिए हमने इसमें लिड लगा दिया है और लिड लगाने के बाद कम से कम इसको हम पंद्रह से बीस मिनट तक बिल्कुल स्लो फ्लेम में हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए मीडियम साइज़ में आप इसको कर लीजिए। अब इसको हम पंद्रह मिनट बाद चेक करते हैं। तो ये लीजिए हमारा पंद्रह मिनट हो चुका है। अब चलिए हम लिड को हटाते हैं और ये लीजिए दोस्तों हमारा ये अधपका सा हो गया है। आपको पहली बार में ज़्यादा नहीं पकाना है, ठीक, थोड़ा सा हल्का सा जिस तरह आप देख रहे हैं हमारी वीडियो में उसी तरह ही हल्का सा हमारा सॉफ्ट हो जाए, ज़्यादा ना पके। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। तो चलिए अब इसको हमने चला लिया है। अब देखिए हमने ये मसाला जो हमने बनाया हुआ था अदरक लहसुन मिर्च का, ये पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। तो ये लीजिए दोस्तों हमने इसको डाल दिया है और डालने के बाद अब इसमें हम ये थोड़ा सा मसाला, सूखा मसाला ऐड करेंगे। तो चलिए देखिए दोस्तों इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा, इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा kalonji मसाला डाल दीजिए और इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए धनिया पाउडर। अगर kalonji मसाला नहीं है तो आप धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दोस्तों नमक आपने पहले ही ऐड कर चुका है तो इसीलिए अब इसको खूब बढ़िया सा हम चला लेंगे। अब चलाने के बाद दोस्तों ये देखिए हमने इसको मसाले को इसमें खूब बढ़िया सा लपटा लेंगे, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम फिर से कम से कम पाँच से सात मिनट तक ढककर पकाएंगे। तो देख रहे हैं ये कितना बढ़िया सा हमारा लपट गया है मसाले में। अब ले लीजिए लिड, लिड से हम इसको पाँच से सात मिनट तक फिर से ढक के पकाएंगे। तो ये लीजिए हमने ढक्कन को बंद कर दिया है। ढक्कन बंद करने के बाद अब पाँच से सात मिनट रुकते हैं। तो लीजिए दोस्तों हमारा पाँच से सात मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं, देखिए कितना बढ़िया सा कलर खिल के आ गया है, देख रहे हैं आप। तो जो अगर parwal आपके घर में बहुत से लोग नहीं खाते हैं तो आप ये parwal बनाकर ट्राई कीजिए। सच बता रहे हैं, यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया, सभी लोग को, पूरे घर वालों को बहुत ही पसंद आएगा। इसको आप पूड़ी के साथ, सब पराठे के साथ भी दे सकते हैं। दाल चावल बना लीजिए, दाल चावल के साथ भी इसको आप इस पराठे, इस parwal को आप बनाकर दे सकते हैं। देखिए इसका कलर देखिए, इसका मसाला देखिए कितना बढ़िया सा हमारा बन के तैयार हो गया है, है ना। अब चलिए हम इसको गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको आपको प्लेट में निकाल कर दिखाते हैं। तो चलिए आइए हमारे साथ। तो अगर मुंह में पानी आ रहा होगा तो ज़रूर हमें बताइएगा कमेंट करके। तो लीजिए हमने इसको पूड़ी के साथ निकाला है। तो लीजिए हमने चार पूड़ी निकाल दी है। अब हम निकालते हैं अपनी मस्त मस्त ये parwal ki sabji. तो ये देखिए दोस्तों आप इसको क्या नाम देंगे, हमने तो इसको parwal दीवाना कह दिया है। तो आप इसको क्या कहेंगे, parwal दीवाना कहेंगे या कुछ और कहेंगे। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों कितनी प्यारी सब्जी लग रही है देखने में। तो सोचिए जो सब्जी देखने में इतनी अच्छी लग रही है वो खाने में कितनी स्वादिष्ट होगी। ये देखिए दोस्तों अब कोई टेंशन नहीं रहेगा कि आपको कैसे parwal भर के बनाना है, आप ऐसे भी parwal को यूज कर सकते हैं। तो बताइए दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो ज़रूर से ज़रूर जाइए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। लीजिए हमारी सब्ज़ी तैयार है। और बताइए आपके लिए हमें क्या बनाना है, फटाफट से कमेंट करिएगा, कमेंट करके हमें बताइएगा। हमारा मकसद है आपको ज़्यादा से ज़्यादा कम चीज़ में आपको अच्छे से अच्छी वीडियो हम आपको देना चाहते हैं कि ताकि कम सामान में आपको अच्छी वीडियो मिल सके। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।